स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की वीडियो में हम जानेंगे इन्वेंट्री इन्फो के बारे में। इन्वेंट्री इन्फो क्या होता है और इन्वेंट्री इन्फो की एंट्री को हम Tally ERP 9 के अंतर्गत कैसे करते हैं। इन्वेंट्री इन्फो होता क्या है, पहले हम इसके बारे में जानते हैं। Tally में इन्वेंट्री इन्फो से हम कंपनी के सारे स्टॉक आइटम की लिस्ट को बना सकते हैं। जैसे इन्वेंट्री इन्फो में हम स्टॉक ग्रुप, स्टॉक आइटम तथा यूनिट ऑफ मेजर को तैयार कर सकते हैं और इसकी एंट्री को इन्वेंट्री में हम कर सकते हैं। अब बात करते हैं स्टॉक ग्रुप। स्टॉक ग्रुप होता क्या है, तो स्टॉक ग्रुप एक ग्रुप होता है जिस कैटेगरी का आप प्रोडक्ट बनाते हैं उसका हम एक ग्रुप बना लेते हैं, उसी को हम स्टॉक ग्रुप कहते हैं। स्टॉक आइटम, जिस भी आइटम का आप बिजनेस कर रहे हैं, व्यापार कर रहे हैं, जिसे आप बेच के प्रॉफिट गेन करना चाहते हैं, तो वो आपके व्यवसाय के लिए क्या है, गुड्स है। ये नहीं कि आप उसे पर्सनल यूज के लिए कोई गुड्स परचेज कर रहे हैं तो वो व्यवसाय के लिए स्टॉक आइटम नहीं होता है। व्यवसाय के लिए स्टॉक आइटम वो तभी होगा जब आप उसे बेचने के पर्पज़ से क्रय करते हैं, बेच के उससे लाभ प्राप्त करने के पर्पज़ से आप क्रय करते हैं, तो वो हमारा स्टॉक आइटम होता है। अगला होता है unit of measure. Unit of measure किसी भी आइटम को बेचने की उसकी क्वांटिटी होती है कि आप किस क्वांटिटी में उस यूनिट को बेचना चाहते हैं। तो हम यहाँ से यूनिट ऑफ मेजर को भी क्रिएट कर लेते हैं, क्योंकि किसी भी प्रोडक्ट को बेचने से पहले उसकी यूनिट को निर्धारित किया जाता है। तो आइए हम देखते हैं कि स्टॉक ग्रुप, स्टॉक आइटम तथा यूनिट ऑफ मेजर को कैसे बनाते हैं और उसकी एंट्री को Tally ERP 9 के अंतर्गत हम कैसे करते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe कर लें। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप देख सकते हैं हम आ चुके हैं यहाँ पे इन्वेंट्री इन्फो में। यहाँ पे आपको स्टॉक ग्रुप देखने को मिल रहा है। तो स्टॉक ग्रुप को हम कैसे क्रिएट करते हैं, तो स्टॉक ग्रुप को हम दो प्रकार से क्रिएट कर सकते हैं। जैसे हम स्टॉक ग्रुप पे एंटर करते हैं, आप यहाँ पे देखेंगे कि सिंगल स्टॉक ग्रुप और मल्टीपल स्टॉक ग्रुप। तो अगर आप सिंगल स्टॉक ग्रुप क्रिएट करना चाहते हैं तो यहाँ से आप सिंगल स्टॉक ग्रुप के क्रिएट को सेलेक्ट कर सकते हैं, और अगर आप मल्टीपल स्टॉक ग्रुप सेलेक्ट करना चाहते हैं, क्रिएट करना चाहते हैं, तो आप यहाँ से मल्टीपल स्टॉक ग्रुप को सेलेक्ट कर सकते हैं। तो पहले हम क्या करेंगे, सिंगल स्टॉक ग्रुप को सेलेक्ट करेंगे। अब यहाँ पे stock group creation window open हो जाती है, अर्थात स्टॉक ग्रुप को क्रिएट करने के लिए सबसे पहले हम गेटवे ऑफ Tally पे जाते हैं। गेटवे ऑफ Tally पे जाने के बाद यहाँ हमें इन्वेंट्री इन्फो का ऑप्शन दिखाई देता है। इन्वेंट्री इन्फो को सेलेक्ट करने के बाद स्टॉक ग्रुप को सेलेक्ट करते हैं। यहाँ से सिंगल स्टॉक ग्रुप में आके यहाँ से हम क्रिएट को सेलेक्ट कर लेते हैं। तो मान लीजिए कि हम कंप्यूटर का एक ग्रुप बनाएंगे।
हमने क्या किया, कंप्यूटर का एक ग्रुप बना लिया और इसे हम एक्सेप्ट करा लेते हैं। तो हमने एक बनाया कंप्यूटर का ग्रुप और इसे हमने क्या करा लिया, एक्सेप्ट करा लिया। अब ग्रुप बनाने के बाद हम बनाएंगे unit of measure. Unit of measure क्या होता है कि आप जो भी आइटम बनाएंगे उसे किस क्वांटिटी में सेल करेंगे। तो ये सिंपल यूनिट ऑफ मेजर है। सिंपल यूनिट ऑफ मेजर बनाने के लिए सबसे पहले हम गेटवे ऑफ Tally पे जाते हैं। यहाँ हमें अकाउंट इन्वेंट्री इन्फो का ऑप्शन दिखाई देता है। इसे सेलेक्ट करने के बाद यूनिट ऑफ मेजर को सेलेक्ट करते हैं, फिर क्रिएट को सेलेक्ट करते हैं तो सिंपल यूनिट क्रिएशन यहाँ पे ओपन हो जाता है और यहाँ से आप यूनिट को क्रिएट कर सकते हैं। जैसे हम यहाँ पे एक यूनिट बना लेते हैं, पी सी एस सिम्बल्स हो गया, और यहाँ पे आप फॉर्मल नेम में लिख लीजिए pieces, number of decimal place को जीरो रहने दीजिए और आप यहाँ से इसे एक्सेप्ट करा लीजिए। आपने क्या किया, यूनिट ऑफ मेजर क्रिएट कर लिया। अब हम जानते हैं स्टॉक आइटम को हम कैसे क्रिएट करेंगे। तो स्टॉक आइटम को क्रिएट करने के लिए हम आ जाते हैं स्टॉक आइटम के इस ऑप्शन पे और इसे हम सेलेक्ट कर लेते हैं। स्टॉक आइटम को भी हम दो तरह से क्रिएट कर सकते हैं, सिंगल स्टॉक आइटम और multiple stock item. Single stock item के क्रिएट पे हम जैसे ही सेलेक्ट करेंगे आप देखेंगे कि single stock item creation window यहाँ पे ओपन हो जाती है। अब यहाँ पे हमें क्या भरना है, जैसे हम बना रहे हैं माउस, माउस इसका अंडर ग्रुप क्या हो गया, इसका ग्रुप हो गया कंप्यूटर, यानी ये किसका पार्ट है, कंप्यूटर का पार्ट है, ठीक है। अब यूनिट, इसे हमें किस यूनिट में बेचना है, तो पीस के अकॉर्डिंग बेचना है, ठीक है। अब हम इसे एक्सेप्ट करा लेंगे। अगला बना लेते हैं कीबोर्ड, ये भी हमारा किसका पार्ट है, कंप्यूटर का पार्ट है। इसे भी हम पीस के अकॉर्डिंग ही सेल करेंगे, इसे भी आप एक्सेप्ट करा लीजिएगा। फिर हम बना लेते हैं सीपीयू, सीपीयू कंप्यूटर हो गया इसका अंडर और यूनिट हो गया पीस, इसे हम क्या कर लेते हैं, एक्सेप्ट करा लेते हैं। तो ये तो हमने स्टॉक आइटम बना लिया। अब आइटम तो हमने बना लिया, पर हम किसी भी व्यक्ति को परचेज या सेल्स करेंगे तो उसका हमें क्या बनाना पड़ेगा, लेजर बनाना पड़ेगा। तो लेजर बनाने के लिए हम आ जाते हैं अकाउंट्स इन्फो में, लेजर में, और यहाँ से क्रिएट। मान लीजिए कि राम एक पार्टी है जिससे हम प्रोडक्ट को क्या कर रहे हैं, परचेज कर रहे हैं। तो जिस भी व्यक्ति या पार्टी से हम प्रोडक्ट को परचेज करते हैं वो होता है सेंड्री क्रेडिटर। अब यहाँ पे आप राम का एड्रेस भर सकते हैं, रोजा गाजीपुर, पिन कोड आप यहाँ पे फिल कर लीजिएगा। अब यहाँ से इनका पैन नंबर अगर आप फिल करना चाहते हैं तो यहाँ से आप पैन नंबर भी फिल कर सकते हैं। अब राम से हम कर क्या रहे हैं, परचेज।
परचेज का अंडर होता है परचेज अकाउंट, इसे भी हम क्या करेंगे, एक्सेप्ट करा लेंगे। अब <clears throat> एक पार्टी है सीता, जिन्हें हमें क्या करना है, प्रोडक्ट को सेल करना है। हम एक पार्टी का लेजर बनाएंगे सीता। जिस भी व्यक्ति या पार्टी को हम कोई प्रोडक्ट सेल करते हैं उसका जो लेजर होता है वो होता है सेंड्री डेबिटर। अब आप यहाँ से सीता का भी एड्रेस भर लीजिए, लंका गाजीपुर हो गया। यहाँ पे इनका पिन कोड भर लीजिए। आप यहाँ से इनका प्रोवाइड कर सकते हैं। पैन नंबर अगर आपके पास है तो आप पैन नंबर फिल करें और इसे क्या करा लीजिए, कंट्रोल ए करा लीजिए। अब हमने क्या किया, लेजर भी बना लिया, स्टॉक आइटम भी बना लिया। अब हम क्या करेंगे, इस प्रोडक्ट को सेल करेंगे, अर्थात इस प्रोडक्ट को अब हमें बेचना है। तो बेचने के लिए हम क्या करते हैं, किसी भी प्रोडक्ट अभी तो हम परचेज करेंगे राम से, फिर सीता को क्या करेंगे, बेचेंगे। तो हम आ जाते हैं अकाउंटिंग बाउचर में। अकाउंटिंग बाउचर में आने के बाद हम यहाँ से कीबोर्ड से F9 की को क्या करेंगे, प्रेस करेंगे, परचेज की को प्रेस करेंगे। अब आप देखेंगे यहाँ पे आप सप्लायर इनवॉइस नंबर हम वन टू थ्री फिल कर देते हैं। ये हो गया हमारा डेट। अब हम पार्टी नेम सेलेक्ट करेंगे, किस पार्टी से आप प्रोडक्ट को खरीदना चाहते हैं, तो आप यहाँ पे पार्टी नेम को करेंगे सेलेक्ट। पार्टी नेम को सेलेक्ट करने के बाद आप कंट्रोल ए करिए, परचेज करिए। अब माउस, आप माउस खरीद रहे हैं, मान लीजिए हम माउस कितना खरीद रहे हैं, सौ पीस खरीद रहे हैं एक सौ बीस रुपये के हिसाब से, ठीक है। कीबोर्ड, कीबोर्ड भी हम क्या कर रहे हैं, सौ पीस खरीद रहे हैं दो सौ बीस रुपये के हिसाब से। सीपीयू, हम सीपीयू भी परचेज कर ले रहे हैं सौ पीस और यहाँ पे चार हज़ार रुपया पर पीस के हिसाब से। अब हमने क्या किया, राम से प्रोडक्ट को परचेज कर लिया। परचेज करने के बाद हम क्या करेंगे, राम को पेमेंट करेंगे। पेमेंट करने के लिए आप कीबोर्ड से प्रेस करेंगे F5। Payment की फंक्शन की होती है, आप यहाँ से भी क्या कर सकते हैं, F5 पर क्लिक कर सकते हैं। अब यहाँ से हम अकाउंट्स को सेलेक्ट करेंगे कैश, और यहाँ से हमें पैसा किसे देना है, राम को। राम को सेलेक्ट करेंगे। आप यहाँ पे देखेंगे राम का यहाँ पे अमाउंट शो कर रहा है। हम यहाँ पे राम के अमाउंट को क्या करेंगे, फिल कर लेंगे। फिल करने के बाद ऑन अकाउंट आप सेलेक्ट करिएगा और आप इसे क्या करा लीजिएगा, एक्सेप्ट करा लीजिएगा। अब हमने क्या किया, परचेज तो कर लिया। अब परचेज करने के बाद इस प्रोडक्ट को हमें क्या करना है, सेल्स करना है, बेचना है सीता को। तो आप कीबोर्ड से प्रेस करिएगा F8, या आप यहाँ से भी F8 पे क्लिक कर सकते हैं। तो सेल्स वाउचर हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ से ओपन हो जाएगा। अब यहाँ से हम क्या करते हैं, यहाँ से भी आप अगर जो सप्लाई इनवॉइस नंबर डालना चाहते हैं तो भर सकते हैं। यहाँ से आप सीता को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से हम जो सेल्स का लेजर बनाए थे, सेल्स का लेजर हमने बनाया नहीं था, तो हम क्या करते हैं यहाँ से अल्ट सी करके हम यहाँ से सेल्स का लेजर क्या करेंगे, क्रिएट कर लेंगे। वहाँ पे लेजर बनाना हम क्या किए थे, भूल गए थे। तो आप यहाँ से सेल्स का लेजर बना सकते हैं। बनाने के बाद आप कंट्रोल ए करेंगे। अब जैसे क्या माउस, माउस हमारे पास 100 पीस है, हम 50 पीस बेच दे रहे हैं। हमने 120 में ख़रीदा था, हम इसे 320 में क्या कर रहे हैं, बेच रहे हैं। कीबोर्ड, कीबोर्ड भी 50 पीस हम क्या कर रहे हैं, बेच रहे हैं, इसे हम 450 में बेच देते हैं। उसके बाद सीपीयू हम 6000 रुपया, इसे भी 50 पीस बेचेंगे और 6000 रुपया पर पीस हम क्या कर रहे हैं, बेच दे रहे हैं। तब बेचने के बाद यहाँ पे क्या किया हमने, हमने प्रोडक्ट को क्या किया, बेच दिया सीता को। अब सीता को बेचने के बाद हम क्या करेंगे, पैसे को रिसीव करेंगे। तो पैसे को रिसीव करने के लिए हम एफ सिक्स की को प्रेस करते हैं और यहाँ पे अकाउंट्स में कैश सेलेक्ट करते हैं। यहाँ पे हम सेलेक्ट करेंगे सीता और यहाँ पे इस अमाउंट को हम क्या कर लेंगे, फिल कर लेंगे। फिल करने के बाद हम इसे एक्सेप्ट करा लेंगे। तो आज हमने जाना है इसका बेसिक। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को शेयर करें, जिससे उन्हें भी अच्छी जानकारी मिल सके। Thank you for watching me.